नमस्कार साथियों, पांचवा दिन नवरात्र। बात यह है कि वैकल्पिक पाठ और प्रतिरोध की संस्कृति के कुछ आधुनिक दिखावे चल रहे हैं और वो वस्तुतः धर्म परिवर्तन की प्रस्तावनाएँ हैं। मैं आपको इसका उदाहरण देता हूँ द इंडियन एक्सप्रेस के एक स्टोरी से जो 8 दिसंबर 2016 में छपी। इस शीर्षक से छपी, meet the Asurs, a marginal tribe that describes Durga as a goddess who enticed Mahishasura. ये झारखंड के गुमला जिले की गुरदारी बाक्साइट खदान से 500 मीटर दूर के एक गांव साखूपानी में रहने वाले 70 वर्षीय चमरू असुर को ढूंढ निकालते हैं और वो कहता है कि I have heard we are descendants of Mahishasur, that is all I can tell you, कि मैंने सुना है कि हम लोग महिषासुर के वंशज हैं और यही बस मैं आपको कह सकता हूँ। यानी उसने सुना भर है, वो नहीं कहता कि हमने अपने पुरखों, दादों और पीढ़ियों से सुना है। वो नहीं जानता कि उसके पूर्वज भी यहाँ कैसे बसे, लेकिन यह बात उसकी जो ट्वेंटीज़ की उम्र में रही एक्टिविस्ट जो है वो सुषमा असुर जानती है, जो बारहवीं तक पढ़ी है। जबकि सत्तर वर्षीय वो असुर कहते हैं कि उस उनके बचपन में किसी ने भी उनके विश्वासों और पूर्वाग्रहों के आधार पर उन पर आपत्ति नहीं ली थी, बस इतना सोचा कि ये लोग कुछ हैं। इससे ही स्पष्ट है कि किसी को उनके होने पर आपत्ति नहीं रही। फिर क्या हुआ? आज यों अन्याय का, आर्य विरुद्ध अनार्य का एक नैरेटिव चलाकर जो है किया क्या जा रहा है, ये इस रिपोर्ट से पता लगता है कि वहाँ रहने वाले 101 असुर परिवारों में से 90 ने ईसाइयत अपना ली है। क्या इन्हें ये कथाएं ऐसी ही तोड़ मरोड़ कर बताई गई हैं? एक कविता भी देखिए जो चल पड़ी है, अंग्रेजी की है, कबीर देव। वो कहते हैं, a sleek counter between two idols, one gets killed, the other stands tall above all. Some call it feminism when an asura falls. Little do they know that Aryans just made a roll. अब कबीर देव की ये जो कविता है, इस जहर की प्रतिनिधि कविता है। ये बताती है कि जब औसत हिंदुस्तानी नव दुर्गाओं में दुर्गा पूजा पर व्रत रख रहा होता है, अपनी आंतरिक शुद्धि के लिए देवी आराधना में तन्मय हुआ रहता है या नव दुर्गा प्रतिमा मंडपों में नाच रहा होता है, तब bharat के भीतरी हलकों में कौन से जहर की आपूर्ति की जा रही है। जिन दुर्गा को रोलेट कमेटी ने अंग्रेजी शासन के प्रति मोहभंग, डिसअफेक्शन फैलाने का माध्यम माना था, जैसे उन्हीं दुर्गा का एक विपरीत नैरेटिव तय कर bharat की स्वतंत्रता की क्षतिपूर्ति की जा रही है। इससे स्पष्ट है कि bharat की माओ बेल्ट ही मिशन बेल्ट क्यों है, कैसे इन दोनों का शांतिपूर्ण सहअस्तित्व bharat की जड़ों पर आघात कर रहा है। वे हर भारतीय महाकाव्य की हर पवित्र कथा का अर्थ ये बता रहे हैं कि कैसे उनमें सच्चे भारतीयों या ट्रू इंडियंस को मार डाला गया। क्या राम ने रामायण में ट्रू इंडियन को मारा था? क्या किष्किंधा के वानर ट्रू इंडियन नहीं थे? और लंका का बलात्कारी और अत्याचारी हुक्मरान ट्रू इंडियन था? और अयोध्या का राजकुमार राम माइग्रेंट हो गया? राम का पूरा वंशवृक्ष इसी bharat का है। इक्ष्वाकु क्या कॉकेशस से आए थे? वे अयोध्या के राजा थे। क्या हरिश्चंद्र उत्तरी ध्रुव से आए थे? क्या भगीरथ राइन नदी को खींच कर लाए थे? क्या रघु का होमलैंड यूरोप था? इस बिंदु पर आकर लगता है कि क्यों हमारे शास्त्रों में वंशावलियों पर इतना स्थान खर्च किया गया। पहले मैंने व्यर्थ का श्रम मानता था, लेकिन अब लगता है कि उन त्रिकालज्ञ महाकाव्यकारों को मालूम था कि एक दिन इस देश में राम और कृष्ण को भी बाहरी बताने की जहरीली फसल उगाई जाएगी और इसी देश के कुछ अकादमिक परिसर इस फसल को रासायनिक उर्वरकों की आपूर्ति कर रहे होंगे। सबसे बड़ी शैतानी तो महिषासुर को मात्र काले होने के आधार पर स्थानीय आदिवासी बताने की है। यदि ऐसा है तो काली क्यों स्थानीय आदिवासी समुदाय की नहीं हुई? क्या महिषासुर के महिलाओं के प्रति जीवन मूल्य किसी भी आदिवासी समाज में स्त्रियों के प्रति जीवन मूल्यों से मिलते हैं? भीलों में तो लालबाई माता है, सरस्वती माता है, नवणी शीतला माता है, नर्मदा माता है, कालका माता है, देह माता है, टुटला माता है, पिंपरी माता है, मेलड़ी माता है, फुलबाई माता है, बगला माता है, भुवाचा माता है, टुटली माता है, सेरी माता है, मही माता है, पावागढ़ माता, होली माता, खोरी माता, भवानी माता, सावन माता, गरची माता, शुमका देवी माता, वे माता, इन सब की पूजा होती है वहाँ। क्या आर्य सरस्वती माता की पूजा नहीं करते थे, या शीतला माता की नहीं करते थे, या नर्मदा माँ या भवानी माँ की नहीं करते थे, या मही माता की, या पावागढ़ माता की, या बगलामुखी या भवानी की पूजा नहीं करते थे, या होली माता की पूजा नहीं करते? तब क्या वे प्रतिस्थापन में दी जा रही मदर मैरी से कहीं दूर हैं? क्या गरची माता से महिषासुर मर्दिनी की याद नहीं आती, जिनका उच्च स्वर में किया गया नाद असुरों को आतंकित कर देता है? जैसे लोग नवरात्रि उत्सव मनाते हैं, वैसे ही भील नवणी उत्सव मनाते हैं। वनवासी पावागढ़ की माँ को कैसे बुलाते हैं, ये दिल्ली में विश्वविद्यालय के परिसरों में रहकर पता नहीं लगेगा।
गोंडों की पर्वतिया माई को पार्वती से और काली माई को काली माँ से कैसे पृथक करेंगे? उनकी भवानी माई, उनकी मही माई, उनकी शक्ति माई, उनकी तुलसिया माई, उनकी हिंगलाजी माई, गर्जन माई को तथाकथित आर्यों की देवी माँ से कैसे फर्क करेंगे? कोरकू जनजाति की अंबा माता, खप्पर वाली यहाँ धरती माता, देवी माता, काली माँ, भवई माता, कंठी माता क्या महिषासुर के द्वारा पूछी जाती थी? ये कोरकू तो कहते हैं कि हम अपनी आंख के आंसू आपको अर्पित कर रहे हैं, माँ हमारी करुण पुकार सुन लो, कहना रहना आचो में मेढ़ा सोनी ले वो जी जी। ये कहते हैं वे कि अजो में डो काली माए, आम भी अजो में डो माए, अजो में डोए खप्पर माता, आम भी अजो में डोए माए। ये काली माँ और ये खप्पर वाली माँ कौन है? नर्मदा माई दारो में दीवा ना बाले डो कहने वाले आदिवासी, नर्मदा माई के आंगन में दीप जलाने वाले कोरकू, ये क्या महिषासुर के उत्तराधिकारी हो सकते हैं? bharat के सांस्कृतिक एकीकरण को तोड़ने के लिए इसी कारण कुछ लोगों को ज़रूरी है कि वे इस तरह के बौद्धिक व्यायाम करें जिसमें असुरों को आदिवासियों का पर्याय बताया जा सके, और इसीलिए दुर्गा सप्तशती का पुनर्पाठ जरूरी है।
यार Ajay, look at your dad. हम इस उम्र में ऐसे रहेंगे क्या?
बिल्कुल रहेंगे, अगर पापा जैसी सही प्लानिंग की तो।
जैसे कि?
मेरे पापा ने इन्वेस्ट किया एलआईसी के जीवन अक्षय में, जो दे रहा है इमीडिएट और guaranteed annuity at regular intervals जिंदगी भर के लिए।
वाह, पर हमें तो इस एज तक वेट करना पड़ेगा ना।
बिल्कुल नहीं, हमने तो अभी इन्वेस्ट किया है एलआईसी के न्यू जीवन शांति में, जो हमें देगा डिफर्ड एन्युटी, मतलब कुछ साल बाद से रेगुलर इनकम।
आई सी।
LIC.
LIC के एन्युटी प्लान्स दे एन्युटी ऑप्शंस और नियमित इनकम पाने में फ्लेक्सिबिलिटी भी। एलआईसी हर पल आपके साथ।
वो खबरें जो आपके काम की हैं।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले,
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। dakhal news
आपके हक में।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।